Hello दोस्तों, welcome to हमारे दोस्तों। इस वीडियो में आप लोगों का एक WhatsApp का बहुत बढ़िया मजेदार ट्रिक शेयर करने वाला हूँ। दोस्तों ये ट्रिक्स आप लोगों को, सभी लोगों को आज नहीं तो कल काम में आएगा, जरूर काम में आएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लोग शुरू से लास्ट तक जरूर देखना, वीडियो को स्किप मत करना। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो क्या है, आप लोग जब WhatsApp में किसी को मैसेज करते हो, किसी को कोई पिक्चर सेंड करते हो दोस्तों, वो पिक्चर 5 से 7 मिनट के बाद आप लोग परमानेंटली उसको डिलीट नहीं कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो में, इस ट्रिक्स में आप लोग यही दिखाऊंगा उस पिक्चर को आप लोग परमानेंटली कैसे सभी जगहों से डिलीट कर सकते हो। दोस्तों सपोज मैंने जो एक पिक्चर सेंड किया था, मैं इसको डिलीट करता हूँ, तो डिलीट करने के टाइम मेरे को क्या क्या यहाँ पर शो करता है, डिलीट फॉर मी। दोस्तों क्या हो रहा है कि <clears throat> ये जो पिक्चर है सिर्फ मेरे तरफ से, मेरे पास से डिलीट हो रहा है, ना कि मैं जिसको सेंड किया हूँ उसके पास से भी डिलीट हो रहा है, सिर्फ मेरे पास से डिलीट हो रहा है। दोस्तों मैं चाहता हूँ कि इस पिक्चर को मैं जिसको सेंड किया हूँ उसके पास से भी डिलीट करना चाहता हूँ। दोस्तों कैसे संभव होगा, इस वीडियो में, इस ट्रिक्स के मैं आप लोगों को यही दिखाऊंगा, तो जरूर आप लोग वीडियो का अंत तक देखना। तो सपोज दोस्तों मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, इस पिक्चर को मैं सेंड किया था 9:05 पर, ठीक है।
तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को ध्यान देना होगा, आप लोग कौन सी डेट का एसएमएस को डिलीट करना चाहते हो, कौन सी डेट का पिक्चर को डिलीट करना चाहते हो। तो सबसे पहले आप लोग क्या करना पड़ेगा, उस पिक्चर को का डेट आप लोगों को देखना पड़ेगा, पिक्चर कौन सी डेट का है और टाइम कितने बजे आप लोग सेंड किया था। तो दोस्तों उसी टाइम को आप लोग आपका मोबाइल का डेटा और आपका मोबाइल को फ्लाइट मोड कर दो, इसके बाद उस टाइम और डेट को मोबाइल में सेट कर दो, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का जितना भी पेजेस ओपन है तो उसको सभी पेजेस को क्लियर कर दो। क्लियर करने के बाद दोस्तों आप लोग WhatsApp को ऑन करो, तो फिर आप लोग देखो उसी एसएमएस को जो पहले आप लोग ओनली फॉर मी शो कर रहा था डिलीट करने के टाइम पर, वो आप लोग सभी जगहों से डिलीट कर सकते हो। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ यहाँ पर एक बार ट्राई करके, ठीक है। तो देखिए मैंने एसएमएस को सेलेक्ट किया, उसके बाद डिलीट ऑप्शन में गया। उसके बाद देखिए दोस्तों पहले क्या ऑप्शन शो कर रहा था, डिलीट फॉर मी, अभी क्या शो कर रहा है उसी पिक्चर को अभी उसी पिक्चर में अभी शो कर रहा है Delete for everyone. तो अभी मैं इस पिक्चर को यहाँ से डिलीट करता हूँ तो सभी जगहों से इस पिक्चर डिलीट हो जाएगा, मेरे पास से भी डिलीट होगा, मैं जिसको सेंड किया था उसके पास से भी ये पिक्चर डिलीट हो जाएगा। देखिए तो परमानेंटली डिलीट हो गए। दोस्तों इसी तरह आप लोग 1 महीना, 2 महीना, 1 साल पुराना एसएमएस पिक्चर को भी आप लोग चाहो तो इजीली डिलीट कर सकते हो इस ट्रिक्स के मदद से। दोस्तों मैं आशा करता हूँ आप लोगों को ट्रिक्स अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को जरूर लाइक करना दोस्तों, ठीक है। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye, take care, जय हिंद।